हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपने चैनल bpsc demystified में। देखिए दोस्तों, एग्ज़ाम का समय बहुत ही पास है, आप लोग भी, आप लोगों का भी धड़कन अब धक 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 बढ़ रहा होगा। लेकिन देखिए दोस्तों, अपने नर्व पे कंट्रोल रखना है, क्योंकि ये एग्ज़ाम क्या माँगता है, पेशेंस माँगता है। पेशेंस के साथ तैयारी कीजिए, कंसिस्टेंट मेहनत करेंगे, रिजल्ट आपके हाथ में दोस्तों। आशा कर रहा हूँ कि आप जो ये सारे लेक्चर्स मैं अपलोड करते जा रहा हूँ, आप अपने मित्र, मित्रों के साथ क्या कर रहे होंगे, साझा कर रहे होंगे, और साथ ही साथ इसकी, इस वीडियो को अपना प्यार भी दे रहे हैं, और इसके, इससे आपको जो भी नॉलेज है वो भी आप लोग ने आपको प्राप्त हो रहा होगा। तो देखो दोस्तों, हम लोग ने अब तक की हमारी जो कहानी थी, हम लोग ने क्या क्या पढ़ लिया था, हम लोग ने पढ़ लिया था आपका दिल्ली, आ, क्या कहते हैं, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म हमने देख लिया था, होम रूल मूवमेंट देख लिया था, और साथ ही साथ दिल्ली दरबार जहाँ पे जो हम लोगों का कैपिटल था कैलकाटा से दिल्ली शिफ्ट हो गया था। आज का जो जो टॉपिक है वो बहुत ही प्रोमिनेंट है एग्जामिनेशन प्रोस्पेक्टिव से भी, क्योंकि आज के जो प्रोमिनेंट लीडर हैं, जिन्हें हम जो ये राष्ट्रपिता भी हमारे थे, गांधी जी के बारे में, गांधी जी के जो अर्ली मोमेंट्स थे फेज में, उनके बारे में हमें इस लेक्चर के द्वारा जानना, आ, क्या कहते हैं, उनके बारे में जानने को मिलेगा। तो जाइए, चलिए दोस्तों, बिना फर्दर डिले किए हुए आज का स्टार्ट करते हैं topic Gandhi and its early movements. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मोहनदास करमचंद गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी, ये गांधी जी का पूरा नाम है। ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी, इनका जन्म जो हुआ 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में पोरबंदर गुजरात में हुआ। इनकी जो किस प्रारंभिक शिक्षा थी ये कहाँ हुई, राजकोट में हुई। ये दोस्तों ये पूछ सकता है प्रारंभिक शिक्षा कब हुई, ये भी बहुत ज़रूरी है, कहाँ हुई, राजकोट में हुई दोस्तों। प्रारंभिक शिक्षा, शिक्षा किसकी, गांधी जी की। और महात्मा गांधी जी थी जो थे, उनका जो विवाह हुआ वो किसके साथ हुआ, कस्तूरबा गांधी जी के साथ हुआ, जिनका उम्र महज तेरह साल था दोस्तों। महज तेरह साल की उम्र में कस्तूरबा गांधी जी के साथ क्या हुआ, महात्मा गांधी जी का क्या हुआ, शादी हो गया। कस्तूरबा गांधी जी का एज जो था उस समय तेरह साल था। इन्होंने अपनी जो ट्रेनिंग थी बैरिस्टर की वो लिया द इनर टेम्पल लंदन से। ठीक है ना, ये याद रखेंगे, बैरिस्टर फ्रॉम कहाँ से किया उन्होंने, इनर टेम्पल लंदन से। करमचंद गांधी मतलब गांधी जी ये क्या थे, दीवान थे ऑफ वानकनेर एंड राजकोट में। ठीक है ना, was a Diwan of Wankaner and Rajkot. Karamchand Gandhi जो थे, ठीक है, उनका जो वो क्या थे, दीवान थे कहाँ, वानकनेर और राजकोट में। He was also known as Kaba Gandhi. उनको क्या कहते थे, काबा गांधी भी कहते थे, काबा गांधी क्या कहते थे, काबा गांधी। गांधी जी जो थे अठारह सौ चौरानवे में फाउंड किया गया Natal, Natal India Congress, Natal Indian Congress जो था साउथ अफ्रीका में, गांधी जी के द्वारा अठारह सौ चौरानवे में क्या किया गया, स्थापित किया गया। उनके साथ ही साथ उनके जो कलीग थे उन्होंने इस्टेब्लिश किया टॉलस्टॉय फॉर्म को। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये से सवाल आए हुए हैं। टॉलस्टॉय फॉर्म को क्या हुआ, इनके जो कलीग के साथ इन्होंने क्या किया, अपने कलीगों के साथ मिल करके टॉलस्टॉय फॉर्म जो है वो इस्टेब्लिश किया और स्टार्ट किया वहाँ पर रहना। ठीक है ना, उन्होंने एक अखबार भी क्या कहते हैं प्रकाशित कराया, उसका नाम था इंडियन ओपिनियन, जो कि अंग्रेजी और गुजराती और हिंदी में और तमिल लैंग्वेज में भी पब्लिश होता था। क्या नाम था? इंडियन ओपिनियन, ठीक है। एक दो न्यूज़पेपर का और नाम है दोस्तों, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वो न्यूज़पेपर का क्या नाम था जो गांधी जी द्वारा प्रकाशित हो रहा था। ही एस्टैब्लिश एन आश्रम, जिसे हम क्या कहते थे, फीनिक्स, वो कहाँ वो था? डरबन साउथ अफ्रीका में 1904 में दोस्तों। तो डरबन साउथ अफ्रीका में आ, क्या हुआ, गांधी जी ने क्या हुआ, अठारह सौ उन्नीस सौ चार में साउथ अफ्रीका में गांधी जी ने फीनिक्स जो है आश्रम स्टैब्लिश किया, कहाँ पे? डरबन साउथ अफ्रीका में 1904 में। इन्होंने फिर से ओपन किया गया 27 फरवरी को 2000 को उसको किया, इसको ओपन रीओपन किया, किसको? फीनिक्स आश्रम को। देखिए उन्होंने नहीं किया, मतलब ये जो डरबन में साउथ अफ्रीका में जो इनका आश्रम फीनिक्स का आश्रम था, फीनिक्स जो था, फीनिक्स आश्रम जो था, उसको फिर से रीओपन कराया गया सत्ताईस फरवरी 2000 को। फीनिक्स आश्रम जो था ये पहला आश्रम था जो कि स्टेब्लिश किया गया था गांधी जी के द्वारा। बहुत ही प्रोमिनेंट पॉइंट है दोस्तों, याद रखिएगा। इनके जो थॉट्स थे गांधी जी का जो emphasize more on practical idealism and idealism पे था, ठीक है। Karl Marx, like Karl Marx, he also believed in the removal of state and had no problem on being called as the philosophical anarchist, ठीक है ना। उनको अगर हम फिलोसफिकल अनार्किस्ट भी बोलें तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये भी चाहते थे कि कोई भी इस तरीके का स्टेट जो है ना वो इंसान को गवर्न ना करे और किसी तरीके का कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है ना। इसीलिए वो सबको बराबर देखना चाहते थे। उनके अगला जो हथियार थे वो ट्रुथ था, जिसे हम सत्य कहते हैं, सत्य जो कि जीवन को सुधार देता है, सत्य और अहिंसा इनके सबसे खतरनाक हथियार थे, दो प्रिंसिपल थे ऑफ राम राज्य ऑफ गांधी जी। इन्होंने बनाया क्या, this two as the base of modern society in his dreams, of his dreams. He was a true socialist, ये क्या थे, पूरे तरीके से समाजवादी एक तरीके से व्यक्ति थे। He took a care of both private and social interest. इन्होंने क्या रखा, care, took care of social और प्राइवेट इंटरेस्ट को क्या हुआ रखा, उसके ऊपर मद्देनज़र रखते हुए सब कुछ किया। वो क्या चाहते थे, he wanted to bring functionality to the noble ideals of the social justice. Gandhi ji himself said to Louis Fischer, Gandhi ji ने खुद स्वयं कहा लुइस फिशर से कि I am a true socialist, मैं एक सत्य, एक सत्य पे चलने वाला क्या हूँ, सामाजिक, सामाजिक व्यक्ति हूँ, सोशलिस्ट हूँ। और उनका जो एम था वो था क्या, सोशलिज्म था, सामाजिकता था, progress in progress of all, वो जो कि सबके अंदर सामाजिकता का प्रोग्रेस देखना चाहते थे। Socialism of Gandhi ji has some glimpse of Marxism, Marxism से थोड़ा सा प्रभावित थे। सोशलिज्म जो का जो गांधी जी का सिद्धांत था वो मार्क्सिज्म से का थोड़ा झलक दिखता था। Gandhi ji gave an extraordinary importance to labours, extraordinary importance किसको दिया, हमारे जो लेबर भाई बंधु हैं उनको। He wanted to bring in action the principle that everyone is given work according to his capacity and everyone have be pay remuneration according to their needs. वो चाहते थे क्या कि हर आदमी के कैपेसिटी, हर आदमी की क्षमता के अनुसार उसे काम का अनुसरण, उसको काम मिले और साथ ही साथ हर आदमी को पेड किया जाए एक रिम्यूनरेशन जब उसको ज़रूरत हो, ठीक है ना।
रिन्यूमरेशन के मतलब से समझिए कि पुरस्कार एक तरीके से मिले, ठीक है ना, उसे पुरस्कार मिले या मतलब कहते हैं ना ज़रूरत पड़ने पे जो पैसा अतिरिक्त जो चाहिए होगा वो उसके अकॉर्डिंग उसको मिले। गांधी जी ने कहा I am trying to solve the problem which is being faced by the scientific socialism, ठीक है ना। Gandhi ji called as an individualist and the Marxist among the socialist. Strike was the last option in the satyagraha strategy, whereas the fasting was the first weapon. Gandhi ji के अनुसार क्या था कि जो स्ट्राइक, जो कि हड़ताल कहते हैं, हड़ताल जो था वो सत्याग्रह से, सत्याग्रह की स्ट्रैटेजी से एसोसिएटेड था, मतलब मिलता जुलता था, और ये क्या था, अंतिम विकल्प था मित्रों। क्या था ये, अंतिम विकल्प था। और जो कहते हैं ना एक तरीके से भूखा रहना, भूखा रहना का मतलब कि एक तरीके से आप मान के चलो कि आ, कहते हैं ना कि हम एक तरीके से उपवास, ठीक है ना, उपवास करना, ठीक है ना। Where as the where fasting was the his first weapon, उपवास करना क्या होगा, ये उनका पहला एक तरीके से क्या कहेंगे हथियार था गांधी जी का। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गांधी जी का जो सत्याग्रह था वाज एन अग्निबन, अग्निबैन, अग्निबान, ये अग्निबाण था, ठीक है, एक तरीके से। The objective जो था सत्याग्रह का गांधी जी का, ये चेंज करना चाहता था heart of enemy according to the demand of protestant instead of defeating the enemy, ठीक है ना, ये इनका ऑब्जेक्टिव था। This was to done by suffering that the satyagrahi took upon himself. GANDHI ji term self control on the best solution of family planning. Gandhi ji को टर्म का क्या कहते, उनका टर्म क्या था, सेल्फ कंट्रोल करना चाहते थे, एज ये क्या था, एक बेस्ट सोल्यूशन था for family planning. Mahatma Gandhi used to say that means and ends are two sides of a coin. जो साधन और साध्य हैं वो दो एक सिक्के के दो पहलू हैं दोस्तों, एक दूसरे के अपोजिट एंड्स हैं। They can not be separated. इसको क्या हम कर सकते हैं, हमें इस इनको अलग अलगाव नहीं कर सकते, अलग नहीं कर सकते हैं। Immoral means can not be use to achieve moral ends. Immoral means का यूज़ नहीं करना चाहिए, मोरल एंड्स को पाने के लिए इमोरल तरीका अपनाना नहीं चाहिए दोस्तों, ये हमेशा याद रखेंगे हम सब अपने जीवन में, और ये बहुत ही ज़्यादा प्रासंगिक है हर व्यक्ति के जीवन में। और गांधी जी एक इतने एक खुद अपने इतने बड़े उदाहरण थे कि हम सबको इस चीज़ को समझना चाहिए और जानना भी चाहिए। If used they will vitiate the end itself, वो अपना खुद ही क्या कर लेगा, एक तरीके से उसका विनाश तय हो जाएगा। Wrong means never take us right ends, ठीक है ना। रॉन्ग मीन्स जो होता है, जो साधन होता है, गलत तरीका होता है, वो कभी भी सही रास्ते पे चीज़ों को नहीं पा सकता। गलत जो अगर रास्ता पकड़ लिया इंसान तो कभी भी सही चीज़ जीवन में नहीं पाएगा। Mahatma Gandhi was convinced that if we take care of our means the end will be taken care of itself.
अगर हम कोई काम कर रहे हैं सही तरीके से ना, तो जो अंतिम जो मिलेगा जो हमें रिजल्ट ना, वो भी सही मिलेगा, गलत नहीं मिलेगा दोस्तों। अठारह सौ तिरानवे में जब उनकी उम्र महज 24 साल थी, गांधी जी पहुंचे डरबन, जो कि साउथ अफ्रीका में है। उन्होंने एक केस के लिए लड़ा, एक केस लड़ा गुजराती ट्रेडर जिसका नाम था दादा अब्दुल्ला। ये पूछ सकता है कि भाई साउथ अफ्रीका में जो इन्होंने जब महात्मा गांधी की उम्र जो महज 24 साल थी, तो उन्होंने एक गुजराती ट्रेडर का के लिए एक केस लड़ा था। उनका नाम क्या था? दादा अब्दुल्ला, मोहम्मद अब्दुल्ला, साजिद अब्दुल्ला या कोई और अब्दुल्ला, ठीक है। जो मतलब कि मेरी भावनाओं को समझिए, मैं ऑप्शंस बना रहा हूँ, ठीक है। तो कोई भी है, तो ये ऑप्शन कौन था, मैं कौन थे, ये थे आपके दादा अब्दुल्ला जी थे। दादा अब्दुल्ला जो जो थे, दादा अब्दुल्ला, इनका ये केस लड़े थे। उन्होंने वो रहे stayed, he stayed in Africa for 21 years. वो जो थे अफ्रीका रहे करीबन 21 साल तक और फिर भारत रिटर्न हुए 1915 में। पब्लिक ने वेलकम किया विद इंथुजियाज्म, ठीक है ना। और his struggle and victorious in South Africa made him popular here too, ठीक है ना। करीबन उन्होंने साउथ अफ्रीका में 21 साल अपना उम्र का जो समय था, मतलब उम्र का मतलब ज़िंदगी का 21 साल, जो कि एक बहुत बड़ा गोल्डन पीरियड होता है, अपना लाइफ वहाँ पे बिताया, कहाँ पे, साउथ अफ्रीका में। और फिर वो भारत लौटे 1915 में। जो वहाँ की आवाम थी भारत की, उन्होंने बहुत ही खुश मिजाज तरीके से गांधी जी का स्वागत किया और जो उनके स्ट्रगल्स थे, जो उनकी अड़चने थीं और जो उनकी जीत का जो जश्न था साउथ अफ्रीका में जो उन्होंने जीता था, और यहाँ पे भी बहुत क्या था, भारत में प्रचलित बहुत ज़्यादा था। जब वो वापस भारत आए, उन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले से क्या हुई, मुलाकात की दोस्तों। He was his political mentor, वो उनके क्या थे, राजनीतिक गुरु भी थे। गोपाल कृष्ण गोखले बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर थे हमारे भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के। गांधी जी जो थे ये पहली बार पार्टिसिपेट किए थे कांग्रेस सेशन को कलकत्ता 1901 में दोस्तों। एक चीज़ और बताइएगा दोस्तों, कलकत्ता 1901 में क्या हुआ, पार्टिसिपेट किया गांधी जी पहली बार कांग्रेस सेशन में। अब इसी समय दादा भाई नेहरू जी, जिसे हम, जिन्हें हम grand man, grand old man of India भी कहते हैं, अब वो उन्होंने एक किताब लिखी थी जो कि पॉवर्टी पे लिखी थी। मैंने ये इतना भी बता दिया, उस किताब का क्या नाम था आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, याद आ गया तो इसलिए पूछ लिया आपसे, और आपको बताना भी चाहिए दोस्तों। इस सेशन में एक रिजोल्यूशन जो था Gandhi ji on Africa was pass, ठीक है। In this session resolution of Gandhi on Africa was pass. ये जो सेशन था इसको चेयर किसने किया था, दिनशा वाचा ने। During his stay in the South Africa, Gandhi ji came to India in 1901, 1901 and established his office of law at Bombay. उन्होंने जब गांधी जी जब भारत आए 1901 में, उस समय जो चेयरपर्सन कौन थे, दिनशा वाचा थे। वो जब वापस आए भारत, उन्होंने इस्टेब्लिश किया अपना जो ऑफिस जो है वो इस्टेब्लिश किया बॉम्बे में, ठीक है ना। और ऑफिस कैसा था, लॉ ऑफिस था, ठीक है उनका।
Gandhi ji 1915 establish the Satyagraha Ashram at the Ahmedabad. Gandhi ji ने 1915 में एक सत्याग्रह आश्रम का जो है निर्माण किया, कहाँ पे? अहमदाबाद में। जो आश्रम था उसको was moved to the bank of the Sabarmati River on the 17th June of 1917, considering the most economic activities. ठीक है, अब देखिए जो आश्रम था उसको क्या किया, वहाँ से शिफ्ट कर दिया गया और वो कहाँ पे, साबरमती रिवर के तट पे 17 जून 1917 को क्या किया, स्टैब्लिश कर दिया गया और वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी था। ठीक है ना। Gandhi ji believed active politics, politics as an important tool for social upliftment of a public welfare. Gandhi ji का जो मानना था वो चाहते थे कि एक तरीके से एक्टिव पॉलिटिक्स हो, कहते हैं ना प्रत्यक्ष तरीके से एक्टिव पॉलिटिक्स हो। ये क्या है, एक इंपॉर्टेंट टूल है दोस्तों, जो कि सामाजिक कहते हैं ना अपलिफ्टमेंट के लिए और पब्लिक वेलफेयर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टेक्स्ट में क्या हुआ, ये क्या हुआ, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। इस दिस कॉन्टेक्स्ट, इन इस, इस कॉन्टेक्स्ट में क्या हुआ, पावर का क्या हुआ, डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट हो गया, सेंट्रलाइजेशन नहीं, डिसेंट्रलाइजेशन मतलब कि केंद्रीकरण से नहीं विकेंद्रीकरण स्टार्ट हो गया दोस्तों। ये एक इंपॉर्टेंट सजेशन था क्या गांधी जी का। इस डिसेंट्रलाइजेशन पावर, इस डिसेंट्रलाइजेशन पे of, with the decentralisation of power of Gandhi ji mean the power of gram panchayat to manage the administrate their level. देखिए दोस्तों, सॉरी दोस्तों, थोड़ा सा आ, आ, एक चीज़ और आपको बताना है, वायरल बहुत तेज़ी से चला हुआ है, मैं बार बार कह रहा हूँ, और ये वाकई बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। प्लीज़ अपना ख्याल रखिए। मेरे को पकड़ लिया है और मैं चाहता हूँ कि मेरे भाई बंधु जो भी हैं, बहन जो बहनें जो भी हैं, वो स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ाई ज़बरदस्त तरीके से अपने आप लोग करें। ठीक है, देखिए इस कहने का मतलब है विकेंद्रीकरण का क्या हुआ, स्टार्ट हो गया। देखिए अब ये देखिए एक एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे अब क्या है, मोदी जी हैं हमारे, हमारे माननीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री जी हैं मोदी जी। मान लीजिए कोई दिक्कत होती है तो अब कोई भी मान लीजिए विलेज लेवल पे प्रॉब्लम हुआ तो विलेज लेवल का आदमी जाकर मोदी जी से तो डायरेक्ट कहेगा नहीं, sir sir I have I have that that kind of problem, please can you resolve it. तो उसको मोदी जी के पास इतने पास टाइम है नहीं। तो देखिए पहले समय में क्या होता था, सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर होता था। इसीलिए क्या हुआ, हमें थ्री टीयर सिस्टम, हमारा जो गवर्नमेंट है तीन स्तरीय पे डिवाइड हो गया, ठीक है ना, जो कि हर स्तरीय पे अपना अपना अलग अलग न्याय करने का क्या हुआ, लेवल हो गया दोस्तों। ठीक है, अब जैसे क्या हुआ, हमें क्या हुआ, अगर डिसेंट्रलाइजेशन करना होगा तो निचले तबके को कैसे फ़ायदा मिलेगा, वहाँ पे भी क्या होना चाहिए, पावर का एक स्थापना होना चाहिए। तो क्या हुआ, ग्राम पंचायत बनाया गया। इसी के इसी से ये वाक्य यही कह रहा है, with the decentralisation of power Gandhi made the power to gram panchayat to manage and administrate their level. ठीक है ना, अपने लेवल पे ग्राम पंचायत बनाया गया क्योंकि उस लेवल पे विलेज के प्रॉब्लम्स को वही रिजॉल्व करता था। जो पॉलिटिकल सिस्टम था, जो राजनीतिक सिस्टम था, जो गांधी जी के द्वारा दिखाया गया, ये क्या था, इंक्लूजन ऑफ मॉरलिटी, ठीक है, religion and humanity, but the complete ideal politics system of Gandhi ji had no place for state power. ठीक है ना, ही ये चाहते थे क्या, इस्टेब्लिशमेंट ऑफ स्टेटलेस सोसाइटी, ये स्टेटलेस सोसाइटी चाहते थे, गांधी जी का ये मानना था। गांधी जी ने, Gandhi ji named ongoing struggle in Africa as a passive resistance. ये एक तरीके क्या था, पैसिव रेजिस्टेंस था दोस्तों। But later on it is replaced by Satyagraha. It was widely used in India struggle for the independence. But both the term were not the, the, not the same of Gandhi for Gandhi ji. उनके हिसाब से जो पैसिव रेजिस्टेंस था ये क्या है, पॉलिटिकल वेपन है। जो सत्याग्रह है ये एक मॉरल पावर है। ये गांधी जी का वाकया था जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ड्यूरिंग इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, भारतीय राष्ट्रीय आन्दोलन में के दरमियान गांधी जी 1917 में क्या करते हैं, संचत, चंपारण सत्याग्रह का स्टार्ट कर देते हैं। कहाँ पे, बिहार में। ये एक बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल सत्याग्रह था क्या, भारत में। गांधी जी ने लिंक किया boycott of foreign clothes with the national respect, ठीक है ना, नेशन के रिस्पेक्ट में उन्होंने क्या किया, फॉरेन क्लोथ्स को क्या हुआ, अवॉइड करना स्टार्ट किया। Boycott of foreign clothes by Gandhi ji movement was effective as in India and believe in market for the foreign manufactured for goods, manufactured goods. With the Gandhi ji's formula, boycott of foreign goods, the production and sale of Indian goods are promoted. ठीक है ना, अगर हम बाइकआउट करेंगे फॉरेन गुड्स को और उसी से क्या होगा, प्रोडक्शन, मतलब कि प्रोडक्शन होना, मतलब कहते हैं ना, प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा इंडिया का, इंडियन गुड्स का प्रमोट हम लोग तभी कर पाएंगे जब फॉरेन गुड्स को क्या करेंगे, नकारेंगे। गांधी जी ने रीड किया unto the last, unto this last, एक किताब है जो कि जस्टिन, जॉन, जॉन रस्किन की किताब है, अनटू दिस लास्ट, जब वो अफ्रीका थे। गांधी, गांधी जी ने लिखा एक बायोग्राफी, बायोग्राफी लिखा क्या, that is, that this book change his life. Gandhi ji के हिसाब से जो मैसेज था बुक का, the God was, the good of the individual is contained, contained in the, the good of the the good of the individual is contained in the what, good of all. On the basis of Gandhi ji rendered his ideology of the welfare, ठीक है ना, for of all among the secular writers, ठीक है ना, थोरो रस्किन एंड टॉलस्टॉय, ये जो थे इन्फ्लुएंस किए गए थे गांधीयन के आइडियोलॉजी को। क्या किया था इन्होंने, थोरियो और रस्किन, थोरियो रस्किन और थोरियो रस्किन और टॉलस्टॉय जो थे गांधी जी के आइडियोलॉजी को क्या किया था उन्होंने, बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया था। From Thoreau he learn civil disobedience and benefits of tax ban. Ruskin जो थे वो पढ़ा, उनको टॉट किए क्या, respect the physical labour. Gandhi ji was influenced by statement of Tolstoy. Region of God is within you, region, region of God is within you and is become the base of the non violence and non cooperation. Gandhi ji work a very hard, Gandhi ji बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे for the improvement in the condition of untouchables in India. जो अछूत व्यक्तियों थे, जो अछूत वर्ग था हमारा भारत, उनके लिए गांधी जी ने जी तोड़ मेहनत की और वो चाहते थे कि उनको भी एक स्टेटस मिले हमारे भारत में। गांधी जी का कहना था क्या, service of Harijan is the breath of my life without which I won't survive a minute.
हरिजनों की सेवा करना या अनटचेबल्स की सेवा करना गांधी जी का क्या था, एक कहते हैं लक्ष्य था, एक दृढ़ संकल्प था। और वो चाहते थे यही मेरी श्वास है मेरे जीवन का कि हम उनको, और यही मेरे जीवन का एक उर्मूल अध्यक्ष उद्देश्य भी है कि I want, अगर मैं उनकी सेवा नहीं करूंगा ना तो मैं एक मिनट भी सर्वाइव नहीं कर पाऊंगा। Champaran and Kheda were farmers movement, वो क्या था, एक तरीके का किसान विद्रोह था चंपारण और खेड़ा। याद रखिएगा किस तरीके का मूवमेंट था चंपारण और खेड़ा, ये था एक तरीके का किसान विद्रोह। चंपारण दोस्तों हम लोगों को पता है कि जो कि नील खेत, नील की खेती के लिए हुआ था। खेड़ा पूछ सकता है कि भैया ये किसान विद्रोह था कि किस तरीके का विद्रोह था, जनजातीय विद्रोह, जनजातीय नहीं कुछ ऐसा पूछेगा। देखिए खेड़ा मूवमेंट भी क्या था, एक तरीके का फार्मर्स या किसान विद्रोह था, किसान आंदोलन था। चंपारण जो मूवमेंट हुआ, जो चंपारण का विद्रोह हुआ, आ, मतलब कि आंदोलन हुआ, कहाँ पे, बिहार में। ये जो, ये क्या था, पहला सत्याग्रह था क्या गांधी जी का भारत में। In the beginning of the nineteen century white owners of the plantation made an agreement with the farmers to cultivate indigo on the three by twenty part of their land. ठीक है, जो कहने का मतलब था, एक एग्रीमेंट बना फार्मर्स के साथ कि तीन बटे बीसवें हिस्से पे क्या होगा, ये जो हुआ था, ये पश्चिमी चंपारण जो है बिहार के एक क्षेत्र है, वहाँ पे ये पाया जाता है। इंडिगो का कल्टीवेट होना स्टार्ट हुआ। इंडिगो मतलब जिसे नील की खेती कहती हैं, वही चंपारण सत्याग्रह। ये चंपारण वही है जो बिहार में पड़ता है। पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण में दोनों जगह ये बहुत ज़्यादा प्रख्यात भी था। ये तीन बटे बीसवें हिस्से पे क्या करते थे, इंडिगो को ज़बरदस्ती उगवाते थे। और एक इंडिगो एक ऐसा एक तरीके का प्लांट है और ऐसा पेड़ है जो क्या करता है, खेत की उर्वरकता को क्या करेगा, एक तरीके से पूरा गिरा देता है। तो ये क्या करते थे, तीस बटे बीसवें हिस्से पे ये क्या करते थे, लैंड पे ये उगवाते थे क्या, नील। इसे हम क्या, इसे इस सिस्टम को क्या कहते थे, तीन कटिया सिस्टम कहते थे दोस्तों, याद रखिएगा तीन कटिया system. Plantation owner increase tax rates and the other illegal taxes as to exploit farmer, farmers को एक्सप्लॉइट करने, and make it impossible to get out of the contract. Against this exploitation of the farmers Gandhi ji started Champaran Satyagraha. ठीक है ना, इससे क्या हुआ, इस क्या कहते हैं प्रॉब्लम के अगेंस्ट में, इस एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट में गांधी जी ने मुहिम उठाई और चंपारण सत्याग्रह की बिगुल को बजा दिया और आंदोलन छेड़ दिया। To investigate this matter the government constitute a committee and Gandhi was also one of the members. ठीक है ना, इन्वेस्टिगेट करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या बना, एक कमेटी बनाया और गांधी जी क्या थे, उसके एक मेंबर थे। ठीक है, plantation workers agreed to Plantation worker agreed to return 25% of illegally collected money. In this way the first satyagraha of Gandhi ji was successful. 25% ही उनको देना होगा, ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। पंडित राम राजकुमार शुक्ल जो थे, शुक्ला जी थे, जो थे, परसुएट किए गांधी जी को to look into the matters of the exploitation of farmers in Champaran, ठीक है ना। पंडित राम राजकुमार शुक्ला जो थे वो परसुएट किए गांधी जी को कि क्या किए, look into the matter of exploitation of farmer in the Champaran, कि वो कि इस खुद मैटर में एक्सप्लॉयटेशन जो हो रहा है उस मैटर में खुद वो क्या करें, देखें, ठीक है। ये एक राजकुमार शुक्ल जी का वो था, ये वो एक तरीके से कंपेल कर रहे थे। कंपेल करने का क्या मतलब है, वो चाहते थे। जो पीपल थे accompanied Gandhi ji to Champaran for investigation include कौन कौन थे, आचार्य आचार्य जेपी कृपलानी थे, हमारे राजेंद्र बाबू थे, महादेव देसाई थे, सी एफ एंड्रयूज थे, डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह थे जो कि अपने आप में बहुत बड़े नाम थे, राजकुमार प्रसाद थे, राजकिशोर प्रसाद थे सॉरी एटसेट्रा, और एन जी रंगा ने उनको क्या किया था, अपोज किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सब तो सपोर्ट थे लेकिन एन जी रंगा क्या थे, अपोज किए थे। Gandhi ji support to Champaran movement, ठीक है ना। Whereas Rabindranath Tagore gave him the title of Mahatma during the movement. जब ये मूवमेंट हो रहा था तो हमारे बहुत ही प्रख्यात और विद्वान और बहुत बड़े पोएट और गीतांजलि लिखे हुए का जैसा एक महाभाष्य लिख दिया रविंद्रनाथ टैगोर ने, जिन्होंने उनको ही क्या दिया, महात्मा का टाइटल दिया इस आंदोलन के दरमियान। आफ्टर चंपारण मूवमेंट जो नेक्स्ट एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट था गांधी जी का क्या था, वो डिस्प्यूट था between the cotton mill owners and the labours of the Ahmedabad on the issue of plague bonus. Plague जो फैला था उसके रिगार्डिंग ये बात हो रहा था अहमदाबाद में, ठीक है ना। कॉटन मिल ओनर्स और लेबर्स के बीच में ये टसल था, याद रखेंगे। Gandhi ji convinced worker and owners to hand over this issue to a tribunal, tribunal को दें, to encourage and motivate the labours labourers he himself sat on fasting. वो खुद क्या बैठ गए, किस पे बैठ गए, कहते हैं ना एक तरीके से भूखा, मतलब भूख हड़ताल एक तरीके से करने लगे वो, ठीक है ना। बैठ गए क्या, उपवास पे बैठ गए वो। ये जो प्रोटेस्ट था showed some result and the owner handed all these matters to the tribunal. ये जो प्रोटेस्ट था वो क्या, जो क्या अंतिम विकल्प, अंतिम जो उसका क्या कहते हैं ना रिजल्ट जब आया तो क्या हुआ, ये ओनर ने क्या किया, हैंड ओवर कर दिया इस मैटर को ट्रिब्यूनल को। बाद में जो ट्रिब्यूनल था प्रोनाउंस किया 35% ऑफ कंपनसेशन, 35% ऑफ कंपनसेशन भी दिया। 1918 में जो खेड़ा का आंदोलन था, जो कि किसान आंदोलन था, ये फेलियर था, क्रॉप्स के फेलियर के लिए इन्होंने लड़ा था। जो गवर्नर ने did not didn't give any kind of compensation in revenue, not did they stop the Collection of land revenue. देखिए खेड़ा का जब हुआ था, ये एक तरीके का किसान आंदोलन था, इससे क्या हुआ था, एक प्रॉब्लम जनरेट हो गई थी। क्या जनरेट हुई थी प्रॉब्लम? उन्होंने क्या किया था, उस समय के सारे जो फसल थे वो ख़राब हो गए थे और गवर्नमेंट ने क्या किया था, कोई कंसेशन नहीं दिया था रेवेन्यू में, और ना ही ये रुके थे क्या लेवेंड्री, क्या कहते हैं, लैंड, लैंड रेवेन्यू को वो अपना लेने के लिए वो ना वो रुके हुए थे। तो ये क्या था, एक तरीके का गलत आचरण था किसका, गवर्नमेंट का, भारतीय किसानों के प्रति या भारतीय लोगों के प्रति। इस मैटर पे गांधी जी ने कंस्टिट्यूट किया एक, एक स्टार्ट किया एक सत्याग्रह, किसके फेवर में, फार्मर्स के फेवर में। सुभाष चंद्र बोस पहली बार गांधी जी को मिले, गांधी जी से मिले और उन्होंने क्या कहा, उन्हें राष्ट्रपिता कहा, फादर ऑफ नेशन भी कहा। जुलाई 1944 में speaking on Azad Hind radio, Subhash Chandra Bose ने एड्रेस किया Gandhi ji and said the final battle of Indian independence has started, father of nation, we need your blessing and God bless on the expedition. Pyare Lal Nayyar जो थे ये सेक्रेटरी थे क्या गांधी जी के, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्यारे लाल नायर जो थे वो गांधी जी के सेक्रेटरी थे। जो नोआखली जो थे ये क्या था, एक तरीके का इंसिडेंस था ड्यूरिंग the Noakhali incidence के समय में ये क्या बन गए, प्यारेलाल नायर इनके सेक्रेटरी बन गए गांधी जी के। उनकी जो बहन थी Sushila Nair was was a personal doctor of Gandhi ji. वो गांधी जी की क्या थी, पर्सनल डॉक्टर थी, मतलब कि समझ रहे हैं पर्सनल डॉक्टर, ठीक है। Pyarelal played an important role in the Gandhi ji Dandi march, ठीक है ना। प्यारेलाल जो थे ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए गांधी जी के डांडी मार्च में। जमनालाल बजाज एक क्लोथ ट्रेडर थे, बैंकर भी थे और कांग्रेस के सोशल वर्कर भी थे, क्या कांग्रेस के सामाजिक, सामाजिक कार्यकर्ता भी थे। ये क्लोज एसोसिएट थे क्या महात्मा गांधी जी के। जमनालाल बजाज का जन्म, जमनालाल बजाज का जन्म, जन्म जो हुआ वो हुआ जयपुर में, ये याद रखिएगा। अठारह सौ नवासी में इन्होंने अडॉप्ट किया एक रिच ट्रेडर ऑफ वर्धा, ठीक है ना, adopted by a rich trader of Wardha से उनको रिच ट्रेडर का एक वो मिला, कहते हैं ना, एक्नॉलेजमेंट मिला। He got in touch with Gandhi ji in 1915 and remained his follower for follower for life. वो पूरे जीवन उनके क्या बने रह गए, आ, मतलब कि फॉलोअर बने रहे। He took part in the Indian National Congress. At the age of 30 he renounced the title of Rai Bahadur, protesting the policies of the British towards India. ये क्या था, he was a treasurer treasurer of Congress and founder of Gandhi Seva Sangh. कौन थे, राय बहादुर जो थे, एक तरीके से क्या था, जो इनका नाम क्या था, जमनालाल बजाज था, बजाज था दोस्तों। वो क्या थे, ये गांधी सेवा संघ के क्या थे, फाउंडर भी थे। He took a deep interest in the village industry and handloom clothes. He did not valuable work as the president and welcome the committee in Nagpur session of Congress. He was jailed in 1923 as a part of flag satyagraha. 1923 में उनको जेल भी भेजा गया फ्लैग सत्याग्रह के रिगार्डिंग, और अगेन 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जब हो रहा था उसके रिगार्डिंग में उनको भेजा गया। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अगला पॉइंट है क्या, चार्ल्स एंड्रयू, जिन्हें हम कहते थे दीन बंधु एंड्रयू भी कहते थे, ये एक प्रोफेसर थे सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली के।
दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज के क्या थे, प्रोफेसर थे। ये डीपली अटैच थे किससे, भारतीयों से डीपली अटैच थे और चाहते थे क्या, इंडियन इन ऑल फॉर्म्स, हर फॉर्म में क्या चाहते थे, भारतीय चाहते थे। He ward he had a strong relation with Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore के साथ उनका क्या था, एक गहरा संबंध था। किसका, चार्ल्स एंड्रयू, जिन्हें हम कहते थे दीनबंधु एंड्रयू। गोपाल कृष्ण गोखले और महात्मा गांधी के साथ भी इनका एक प्यारा और एक साझा भरा संबंध था। उन, उन्होंने वो जो रहे, he stayed too at Phoenix Ashram with Gandhi ji. वो गांधी जी के साथ भी फीनिक्स आश्रम था जो था वो गांधी जी के साथ वो भी रहे। कौन, मैं नहीं रहा, दीनबंधु एंड्रयू रहे, चाहे उनको चार्ल्स एंड्रयू भी कहते हैं। Gandhi ji after seeing him completely devoted toward the upliftment of poor gave him the title of Deenbandhu. जब गांधी जी ने देखा, प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, मैं बार बार कहता हूँ दोस्तों, जब वो प्रत्यक्ष देखे गांधी जी कि ये जो चार्ल्स एंड्रयूज़ हैं, ये भारतीय के जो जो कहते हैं गरीब, भारत के जो गरीब कुचले लोग हैं उनके तरफ ये बहुत ज़्यादा डिवोटेड हैं, तो गांधी जी ने इन्होंने इनको एक क्या दिया, टाइटल दिया, जिनको ये जिनका नाम क्या था, उसका नाम क्या था, दीन बंधु था। एंड्रयू जो थे वो प्रेसिडेंट हुए ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के, ए आई टी यू के 1925 में और 1927 में ही इन्होंने अकम्पेन किया, क्या अकम्पेन किया किया अकम्पेन अकम्पेन किया Gandhi ji. He he accompanied Gandhi ji when he went to London to take part in the round table Congress. ठीक है, Gandhi ji was not a member of Congress during the India's independence. Gandhi ji कभी भी मेंबर नहीं रहे कांग्रेस के जब तक भारत आज़ाद नहीं हो गया। In the year of 1934 he resign from the Congress. 1934 में उन्होंने कांग्रेस से रिजाइन कर दिया। अरे बाप रे बाप, सॉरी सॉरी दोस्तों, sorry, I am extremely sorry. Afterward, he never became a member of Congress officially, but his ideologies played a very significant role in the political scenario. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। 1903 में गांधी जी फाउंड किए एक लॉ फर्म जिसे जॉनसनबर्ग में, और वहाँ पे वो रहे टिल 1910 तक। गांधी जी को अप्लाई किया अपना principle of trusteeship in the his law firm. Gandhi ji believe करते थे क्या, that the economy of each country should be determined after keeping into consideration the climate, land, nature and resident of that country. ये जो इकोनॉमिस्ट थे ये क्या थे, टोटली अपोज करते थे, अपोज करते थे exploitation whether done by one group और अदर ग्रुप और कंट्री, और exploitation of country by another country, ये क्या थे, इसका अपोज करते थे। गांधी जी चाहते थे क्या, स्टैब्लिश करें एक सिस्टम जो एक person with his fundamental efforts in a free environment can choose work and perform labour, ठीक है ना, अपने हिसाब से काम कर सके। For this he wanted revival of Indian goods and industries. उसके लिए वो चाहते थे क्या कि इंडियन गुड्स जो हैं, इंडिया के सामान जो हैं, इंडिया के जो वस्तुएं हैं, वो उनको क्या किया जाए, फिर से जगाया जाए, पुनर् क्या कहते हैं, पुनर्जागरण हो उनका एक तरीके से, और इंडस्ट्रीज़ का भी, so that there is enough food to fill feed food to food to all to food to feed food to feed all and one and no one suffer from hunger, कि ऐसी इंडस्ट्रीज़ बन जाए और भारतीय के जो जो सामान है वो इतने अच्छे से बिकें, इतने अच्छे से काम हो ताकि हर व्यक्ति हर व्यक्ति का जो है वो पेट भरा जा सके और कोई भी भूखमरी से किसी की मौत ना हो, मृत्यु ना हो। गांधी जी एम्फसाइज क्या करते थे, इंपॉर्टेंस ऑफ किस पे करते थे, importance of cottage industries like making jaggery, threshing grass, extruding oil, paper making, leather work etcetera. ये क्या थे, गांधी जी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कॉटेज इंडस्ट्रीज पे। But the Gandhi ji believe that the poor and exploited will have the social and economic improvement. इस बिलीव के साथ गांधी जी चाहते थे क्या, जो गरीब, कुचले और बहुत ज़्यादा अति शोषित व्यक्ति हैं सामाजिक एवं आर्थिक रूप से, उनको क्या हुआ, उनका जीवन में सुधार आया। तीस जनवरी 1948 को वो दिन आ गया जब गांधी जी को इस दुनिया में वो नहीं रहे, इस दुनिया को वो छोड़कर चले गए। नाथूराम गोडसे ने उनको मार दिया, उनकी हत्या कर दी गांधी जी की। On his death Nehru ji said the light of our life is gone, we are now surrounded by darkness from all sides. जो ये नेहरू जी का कथन है, जो हम हैं अब हमारे जीवन का रोशनी जो है वो चला गया है और हम अंधकार से पूरे ओर से घिर गए हैं। I am unable to figure out what to say and how to say. अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं और क्या करूं, क्या कहूं और कैसे करूं चीज़ों को, मैं फिगर आउट नहीं कर पा रहा हूँ। Father of nation whom said as Bapu lovingly is no more. हमारे जो राष्ट्रपिता थे, ठीक है ना, जो जिन्हें हम बापू कहते थे, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे और गांधी जी इस दुनिया को छोड़ करके हम सब के बीच से चले गए 30 जनवरी 1948 को। तो दोस्तों, किस तरीके से गांधी जी का ये सफ़र रहा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में और उससे पहले का सफ़र, जिस तरीके से साउथ अफ्रीका को अपना कैनवस बनाया था और इंडिया में आके परफॉर्म किया था और ज़बरदस्त तरीके से 1947 को, 15 अगस्त 1947 को हमारा जो देश है वो आज़ाद हो गया और हम आज़ादी के ओर अग्रसर हुए। इसमें महात्मा गांधी का एक जितना भी कहें, जितना भी तारीफ़ करें, मैं क्या तारीफ़ करूंगा, हम क्या तारीफ़ करेंगे, हम लोग तो कुछ बोलने के अधिकार भी नहीं हैं। उन्हीं के बलिदान के बदौलत और लाखों लोगों के बलिदान के बदौलत आज हम हैं जो खुले सांस में, खुले आसमान के नीचे और खुले मन और विचार से सांस भी ले पा रहे हैं। ये सांस भी दी गई उन्हीं हमारे नेशनल लीडर्स की है और इसका हमें सम्मान करना चाहिए। दोस्तों, कभी भी गलत आचरण करना जीवन को, को एक मझधार में फंसा देता है। इसीलिए कहते हैं ना कि, इसीलिए कहते हैं दोस्तों कि the way you do anything, the day you, the way you do thing, इसीलिए कहते हैं दोस्तों, the way you do anything is the way the is the way you do everything. इसीलिए कहता हूँ हर काम में दोस्तों, चाहे आप कुछ भी कर रहे हो, इस कहानी से बहुत ही अच्छी सीख मिली और हमें भी अपने जीवन में उतारना चाहिए। और ये मेरी लाइन हमेशा याद रखेगा, the way you do anything, कुछ भी कर रहे हो, is the way you do everything. इसीलिए आप भी कुछ भी कर रहे हो, इतना उसको अच्छे से करो, अगर वही आपका दर्शाता है कि आप अगला काम, कोई भी काम करोगे जीवन में, उसका रिफ्लेक्शन उस पर आएगा दोस्तों। तो जो भी कह रहे हो, जो भी आपकी सोच है, चाहे वो कैसी भी थी, थी का आपका कोई जीवन में अस्तित्व नहीं होता है। आज क्या है ये सोचना दोस्तों, मैंने जो गलतियां किया मैं उसे रिप्लेस नहीं कर सकता दोस्तों, उन गलतियों से सीख सकता हूँ और आगे बढ़ सकता हूँ। हमने आज तक जो गलती की, हम पढ़ते नहीं थे, हम कंटिन्यूअस नहीं पढ़ते थे, हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ, तो वो गलती कर चुके हैं तो वो क्या अब सही हो सकता है क्या? नहीं हो सकता मित्रों, नहीं हो सकता है दोस्तों। तो उसको सही करने का तरीका क्या है दोस्तों, कि आज अभी से इस क्षण से भी अगर आप बदल गए ना, ये लाइन बस याद रखिएगा, the way you do anything, the way you do anything is the way you do everything. आपको हर काम में एक परफेक्शन के जैसे काम करना है, तभी आप जीवन के सारे काम परफेक्शन के साथ कर सकते हो। मैं जानता हूँ परफेक्शन एक दिन में नहीं आता, लेकिन दोस्तों एक दिन ज़रूर आता है। और मैं इसी कहानी के साथ यही समझाना चाहता था, यही गांधी जी की भी कहानी थी। वो काम को परफेक्शन करते गए, करते गए, करते गए, करते गए और लास्ट में आकर के हमें भारत को क्या हुई, आज़ादी मिल गई, वही परफेक्शन के हिसाब से। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोगों ने गांधी जी की जो मोमेंट्स थे भारत में और भारत से पहले, वो उसको देख लिया है, उनके लाइफ के कुछ ऐतिहासिक पन्नों को भी देख लिया है। आ जाते हैं अब एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से जो सवाल आए हुए हैं उनको भी सॉल्व करते हैं। करमचंद गांधी वह दीवान ऑफ कहाँ के थे? तो वो कहाँ कहाँ के थे दोस्तों? वो जो दीवान थे वो कहाँ कहाँ के थे? पोरबंदर के भी थे, राजकोट के भी थे, बीकानेर के। तो ये चारों के चारों ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे सही होंगे। तो वन के डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा। प्रश्न संख्या दो, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आ जाते हैं। जो कॉलेज था गांधी जी का, जहाँ पे उन्होंने पढ़ाई की थी, वो कहाँ पढ़े थे? ये ये कहाँ पढ़े थे? सामल दस कॉलेज जो भावनगर में है, वहाँ किए थे, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, छाछठवें bpsc प्री में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट, अति महत्वपूर्ण, ठीक है। सामलदास आर्ट कॉलेज भावनगर में इन्होंने क्या हुआ, अठारह सौ पचासी में अपनी पढ़ाई उत्तीर्ण की। प्रश्न संख्या थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री के, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो है इंटरनेशनल इवेंट इन्फ्लुएंस किया था course of national movement in India before the advent of Mahatma Gandhi? वो कौन सा था दोस्तों? वो कौन सा आपका था मोमेंट? सॉरी यार, ये कहाँ स्लिप कर गया। तो तो देखिए इटालियन एबिसियन वॉर जो था अठारह का, ये भी इससे इन्फ्लुएंस था। बॉक्सर मूवमेंट चाइना था वो भी था। रिवोल्यूशनरी मूवमेंट जो आयरलैंड में थी वो भी थी, और victory of Japan over Russia Japanese war, ये भी जो जापान जीत गया था। ऑब्वियसली तो डी ऑप्शन हमारा सारा सही हो जाएगा दोस्तों। देखिए महात्मा गांधी के आने से पहले जो इटालियन एबिसिनियन इटालियन और एबिसिनियन वॉर था अठारह सौ अंठानवे में, ये कॉलोनियल पावर था इटली का, इटली का जिसने डिलीट डिफीट कर दिया था उसको। इटली का जो पावर, जो कॉलोनियल पावर था इटली का, वो क्या हार गया था। बॉक्सर मूवमेंट हुआ था अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ एक में, जो चाइना था विक्ट्री किया के ऊपर किस पे, जापान पे। In the Russo Japanese war were the international event was influence course of national movement in India, but the victory of Japan over Russia in 1905 influence the most, सबसे ज़्यादा, क्योंकि देखिए कितना बड़ा रशिया कंट्री है और जापान ने उसको हरा दिया। After defeating the Russia in the 1905, Japan proved himself as a dominant country, dominant country का वो बन गया through the military approach over the powerful country of Europe. The the delusion of were resolve that the white people are invincible. प्रश्न संख्या चार, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ जाते हैं। जो मैगजीन था पब्लिश किया गया महात्मा गांधी के द्वारा जब वो साउथ अफ्रीका थे, तो वो क्या नाम था, इंडियन ओपिनियन नाम था दोस्तों। प्रश्न संख्या पाँच, फीनिक्स फार्म कहाँ पे था, वो कहाँ पे था आपका, डरबन साउथ अफ्रीका में था। प्रश्न संख्या छः, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ आ जाते हैं। महात्मा गांधी जो थे सपोर्टर थे किसके, वो थे फिलोसफिकल अनार्किज्म के सपोर्टर थे। प्रश्न संख्या सात, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाते हैं। ट्विन जो प्रिंसिपल था महात्मा गांधी का राम राज्य, वो क्या था, वो था सत्य और अहिंसा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या आठ, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ आ जाते हैं। गांधी जी का जो अहिंसा का था वो क्या है, एक तरीका क्या है, a way of attain truth, जो सत्य को पाने का यही राह है दोस्तों। प्रश्न संख्या नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आ जाते हैं। क्या है जो गांधी जी के रिगार्डिंग सही है, वो क्या है, एक इंडिविजुअलिस्ट अमंग सोशलिस्ट और मार्क्सिस्ट अमंग सोशलिस्ट भी है दोस्तों। प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या दस, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो है लास्ट स्टेप था गांधी जी के स्ट्रेटजी सत्याग्रह का, तो क्या था, स्ट्राइक था दोस्तों। प्रश्न संख्या ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ आ जाते हैं। कौन सा स्टेटमेंट है जो सही है as per the Gandhian principle, the aim of satyagraha is to defeat the enemy, यही एकदम सबसे सही और सटीक उत्तर है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या बारह, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ आ जाते हैं। जो गांधी जी का जो क्रूएस्ट फॉर्म था वायलेंस का, वो क्या था, परसिस्टिंग ऑफ पॉवर्टी, उनका यही सबसे बड़ा क्या था, एक तरीके से हथियार था दोस्तों। देखिए ऑप्शन ए भी सही है। प्रश्न संख्या तेरह, what idea is given to Gandhi ji for family planning, वो क्या था, self control. Self control is the best mean of family planning, आत्मनियंत्रण। प्रश्न संख्या चौदह, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ जाते हैं। जो गांधी जी रिटर्न हुए थे साउथ अफ्रीका में कब थे, उन्नीस सौ पंद्रह में दोस्तों। प्रश्न संख्या पंद्रह, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ दोस्तों आ जाते हैं। गांधी जी जो साउथ अफ्रीका रहे थे कितने साल रहे थे, इक्कीस साल रहे थे दोस्तों, याद रखिएगा इक्कीस साल रहे थे। प्रश्न संख्या सोलह, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो रेलवे स्टेशन जहाँ साउथ अफ्रीका महात्मा गांधी को फेंक दिया गया था ट्रेन के बाहर, ट्रेन के बाहर निकाल दिया गया था उनको, कौन सा था, वो था पीटर्सबर्ग जो स्टेशन था वहाँ पे। प्रश्न संख्या सत्रह, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ आ जाते हैं। कुछ स्टेटमेंट दिया गया ब्रिटिश कॉलोनियल रूल भारत में अंडर, उसके अंतर्गत जो सही है वो बताना हमें। महात्मा गांधी एक क्या थे, इंस्ट्रूमेंटल थे in the abolition of the system of intruded labour, एकदम सही था, वो लेबर के लिए बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस भी किए थे लोगों। लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो थे वॉर कॉन्फ्रेंस, वॉर कॉन्फ्रेंस के समय Mahatma Gandhi did not support the resolution of recruiting the Indians as for no war world war, ये गलत है दोस्तों, किया था। Option number three, question number three की तरफ आ जाता है। Consequent upon the breaking of salt law by the Indian law by Indian people the Indian Congress was declared illegal in a colonial rule, एकदम सही है दोस्तों, ये तो वन ऑप्शन और थ्री ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या अठारह, क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो सेशन है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहली बार अटेंड किया था महात्मा गांधी ने, वो कहाँ किया था, कलकत्ता सेशन किया था उन्नीस सौ एक में दोस्तों, याद रखिएगा, हमने पढ़ाया भी था आपको अभी थोड़ी देर पहले ऊपर। प्रश्न संख्या उन्नीस, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ आ जाते हैं। साबरमती आश्रम जो था, जो कि स्टेब्लिश किया गया महात्मा गांधी जी के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में, ये लोकेटेड था आउटस्कर्ट ऑफ किसके, अहमदाबाद के आउटस्कर्ट पे क्या था, ये लोकेटेड था, था। प्रश्न संख्या बीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ आ जाते हैं दोस्तों। महात्मा गांधी ने सेटअप किया आश्रम on the banks of Sabarmati near Ahmedabad, उसे हम क्या कहते थे, सत्याग्रह आश्रम कहते थे दोस्तों, याद रखिएगा, सत्याग्रह आश्रम कहते थे। प्रश्न संख्या इक्कीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो फॉलोइंग आश्रम का वो रिलेटेड है क्या महात्मा गांधी से, और ये क्या सबसे पुराना है, वो क्या था, फीनिक्स आश्रम दोस्तों। गांधी जी परचेज किए थे some near land near Phoenix station and establish Phoenix settlement in the mid nineteen zero four. इन्होंने री, इसको रीओपन किया गया सत्ताईस फरवरी दो हज़ार को। ये पहला आश्रम था जो गांधी जी के द्वारा स्टेब्लिश किया गया था। प्रश्न संख्या बाईस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जो गांधी जी ने अडॉप्ट किया था सेवा धर्म, वो कहाँ पे किया था, वो किया था आपका साउथ अफ्रीका में, ठीक है। प्रश्न संख्या तेईस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी three की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो फॉलोइंग है पॉलिटिकल गुरु जो महात्मा गांधी के थे, वो कौन थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे दोस्तों। महात्मा गांधी जी के तरफ से पॉलिटिक्स का मतलब क्या था, एक्टिविटी फॉर पब्लिक वेलफेयर ये था, ये महात्मा गांधी जी का होल और सोल गोल था। प्रश्न संख्या पच्चीस, question number twenty five, which of the following is not a feature of politics as the Gandhi Gandhian model. कौन सा जो था फीचर जो था पॉलिटिक्स का वो गांधीयन मॉडल पे नहीं था, वो क्या था दोस्तों, अथॉरिटी। अथॉरिटी जो था ये फीचर नहीं था दोस्तों। चलते हैं प्रश्न संख्या छब्बीस की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कौन जो था क्वाइन किया था वर्ड सत्याग्रह, वो किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। प्रश्न संख्या सत्ताईस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ, भारतीय के जो स्ट्रगल हो रहा था ड्यूरिंग द इंडियन स्ट्रगल जो for independence, which was the first to start satyagraha, किसने पहले स्टार्ट किया था, वो किया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। प्रश्न संख्या अट्ठाईस, मोहन मोहनदास करमचंद गांधी जो थे, ये इनको क्या कहा जाता था? Is best known for, किस लिए ये फेमस थे? ये पैसिव रेजिस्टेंस चाहते थे और भारतीय स्वतंत्रता भी इसी के द्वारा चाहते थे, पैसिव रेजिस्टेंस के थ्रू, इसीलिए ये फेमस थे। प्रश्न संख्या उनतीस, question number twenty nine, who among the following had told destruction is the best method of dealing with the foreign clothes? ये किसके द्वारा कहा गया था? महात्मा गांधी जी के द्वारा कहा गया था, महात्मा गांधी जी के द्वारा। प्रश्न संख्या तीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ आ जाते हैं। गांधी जी ने बाइकआउट किया था British made product was effective because the British considered India as a major क्या था, मार्केट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग गुड्स। ये क्या था, गांधी जी ने बाइकआउट किया था ब्रिटिश को, ब्रिटिशर के सामान को लेकर के। तो ये चाहते थे कि इंडिया भी स्टैब्लिश करे और क्या कहते हैं, कहते हैं रिवाइव करे अपने प्रॉब्लम से। कुछ क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस हैं जो पॉलिटिकल लाइफ हुए थे महात्मा गांधी के लाइफ में हुआ था, उसको हमें देखना है। सबसे पहले क्या हुआ था दोस्तों, हुआ था चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ पंद्रह में, फिर खेड़ा हुआ था, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक हुआ था, फिर खेड़ा हुआ था, फिर हुआ था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। तो इसको याद कर लेते हैं केक के थ्रू, चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा, याद रखिएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या बत्तीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, कौन सा जो था member Champaran agrarian inquiry committee का, कौन नहीं था? देखिए नहीं पूछ रहा, देखिए हमने क्या कहा था, था पूछ दिया, गलत हो जाता। तो कौन नहीं थे? अनुग्रह नारायण जो थे वो नहीं थे, इंक्वायरी एग्रेरियन इंक्वायरी कमेटी के नहीं थे, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या तैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी थर्टी थ्री पे आ जाते हैं। प्रश्न प्रश्न संख्या तैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे, कौन सा जो था पहला सत्याग्रह महात्मा गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो कौन था? चंपारण सत्याग्रह था। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा दोस्तों। Which of the following was the Gandhi ji का Gandhi first satyagraha movement in India in which he use civil disobedience movement? वो कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह था दोस्तों, जो कि बिहार में हुआ था और किसने बुलाया था? राजकुमार शुक्ल जी ने बुलाया था। आ जाते हैं प्रश्न संख्या पैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ। इंडिगो कल्टीवेशन था भारत में, वो डिक्लाइन हुआ beginning of the twenty century, क्यों? Peasant resistance was oppressive oppressive conduct of planters, नहीं ये नहीं था दोस्तों। Its unprofitability in the world market because of new inventions, ये सही था, इसीलिए डिक्लाइन हो रहा था कल्टीवेशन भारत में। National leader oppose the cultivation of indigo, ऐसा कुछ नहीं था, केवल गांधी जी को उससे मतलब था और ज़्यादा बहुत ज़्यादा लोग जगह प्रोमिनेंट नहीं था, सबको नहीं था। Government control over the planters, ऐसा कुछ नहीं था, वो तो खुद चाहते थे। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा।
कुछ फिर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, उसको सीक्वेंस में लगाना है। सबसे पहले कौन सा हुआ, चंपारण सत्याग्रह हुआ दोस्तों, ठीक। फिर क्या होगा, के सी ए, तो फिर हो गया अहमदाबाद, फिर हो गया आपका खेड़ा, फिर उसके बाद क्या हो गया आपका सत्याग्रह और रोबेल्ट एक्ट जो हुआ था 1919 में दोस्तों। तो ये हो गया आपका ऑप्शन, उसी नंबर, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या सैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, जो सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट है चंपारण सत्याग्रह का वो क्या था, active all Indian participation, lawyers, student, ये सब कुछ मतलब नहीं था सबसे। Active involvement of Dalit tribal communities of India in the national movement एकदम गलत है। Joining of peasant unrest to Indian national movement एकदम सही था, और इसीलिए किसान विद्रोह भी कहा जाता है इसको। ड्रास्टिक डिक्रीज था कल्टीवेशन का और प्लांटेशन क्रॉप का कमर्शियल क्रॉप के ओवर, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या अड़तीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की तरफ आ जाते हैं। कौन सा स्टेटमेंट है जो महात्मा गा-, महात्मा गांधी के हिसाब से सही था, के लिए सही था? He receive his early education at Rajkot, एकदम सही है। कस्तूरबा गांधी के साथ उनका विवाह हुआ था तेरह साल की उम्र में। इनर टेम्पल लंदन में उन्होंने क्या हुआ, स्टडी की थी लॉ की। He was influence by the Rook Ruskin book unto the last, एकदम सही। चारों चारों ऑप्शन क्या हमारे सही हो जाएंगे। प्रश्न संख्या उनतालीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, महात्मा गांधी ने कहा था is the deepest conviction were the reflected in his book unto the last and book transferred his life, transformed his life. What was the message from the book that transferred, transferred Mahatma Gandhi? क्या था? Upliftment of the opposed of the poor is the, देखिए upliftment the oppressed, upliftment the oppressed and poor is the moral responsibility of an educated man, ये नहीं था। Good and individual content in the good of all, ये good of individual, good of individual is content in the good of all, एकदम यही इनका कहना था और इसी पे इन्होंने सोच भी रखा था। रस्किन, रस्किन बॉन्ड की किताब थी उससे, अनटू द लास्ट। किसके काम ने बाप रे बाप, बहुत ज़्यादा ये इन्फेक्शन है दोस्तों, प्लीज़ बचा के रहिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है क्या, who wrote the who whose work was influence the Gandhian concept, किसका वर्क इन्फ्लुएंस किया था गांधीयन का? तो ये तीनों का जो था थ्योरी कॉन्सेप्ट जो था गांधी जी को क्या था, इन्फ्लुएंस किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, जो मूवमेंट था वो रिलेटेड किससे था, गांधी जी का, किससे रिलेटेड था? वो स्वदेशी मूवमेंट से रिलेटेड था। कौन सा मूवमेंट जो था रिलेटेड नहीं था गांधी जी से, तो कौन सा, बाकी तो सब तो गांधी जी ने के द्वारा ही हुआ था दोस्तों। प्रश्न संख्या बयालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, कौन सा सत्याग्रह था was not led by Mahatma Gandhi, किसके द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा नहीं लिया गया, वो कौन सा नहीं लिया गया, बारदोली सत्याग्रह, ठीक है ना, वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा लिया गया था। प्रश्न संख्या तैंतालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, इस कंटेस्ट में जो भारतीय, भारतीय इतिहास में बताना है क्या रिगार्डिंग वाइकॉम सत्याग्रह, ये एक सत्याग्रह था against untouchability and caste discrimination, एकदम सही है। महात्मा गांधी पार्टिसिपेट किए थे इस, इस सत्याग्रह में, एकदम सही है दोस्तों, ठीक है।
प्रश्न संख्या चौवालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, कुछ स्टेटमेंट जो है वो सही है रिगार्डिंग गांधी जी, वो बताना है। ये, ये fought hard to improve the status of castes and untouchables, एकदम सही है। लैंड लॉन्च किए थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को, एकदम सही है। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को भी इन्होंने लॉन्च किया था, एकदम सही है। तो हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा उस हिसाब से सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं हमारे सही हो जाएंगे दोस्तों। प्रश्न संख्या पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, जो पहला पर्सन था जो उनको महात्मा गांधी बुलाया था, और महात्मा गांधी और फादर ऑफ नेशन बुलाया था, महात्मा गांधी को फादर ऑफ नेशन बुलाया था, वो कौन थे आपके? सुभाष चंद्र बोस थे। सुभाष चंद्र सुभाष चंद्र बोस थे। प्रश्न संख्या छियालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, जो प्रीफिक्स था महात्मा का was added in with the name of Gandhi, किसके आ, आ, कब जुड़ा था? चंपारण सत्याग्रह के दरमियान जुड़ा था दोस्तों। प्रश्न संख्या सैंतालीस, question number forty seven, Gandhi ji who what who was who of the following called Gandhi ji Mahatma for the first time, सबसे पहले महात्मा गांधी जी को किसने बुलाया था? बुलाया था रविंद्रनाथ टैगोर ने दोस्तों। प्रश्न संख्या अड़तालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की बात कर लें, फोर्टी एट की जो सेक्रेटरी थे महात्मा गांधी के ड्यूरिंग the Noakhali, वो कौन थे? प्यारे लाल थे और जीवन भर उनके साथ ही रहे दोस्तों। इनकी जो बहन थी वो उनकी पर्सनल डॉक्टर थी, आप समझ रहे हैं। In which of the following, मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ कि इनके भाई बहन दोनों क्या थे, लगे थे महात्मा गांधी जी के साथ, उनके जीवन पर्यंत उनकी सेवा की है, ठीक है। In which of the following satyagraha movement did Gandhi ji not participate directly, कौन से में नहीं किए थे? वो था वाइकॉम सत्याग्रह। वाइकॉम सत्याग्रह से वो गांधी जी ने क्या हुआ था, डायरेक्ट उनमें पार्टिसिपेट नहीं किया था, बल्कि और सारे सत्याग्रह में उन्होंने किया था। प्रश्न संख्या पचास, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, महात्मा गांधी जो थे छत्तीसगढ़ आए थे पहली बार, कब आए थे? बीस दिसंबर उन्नीस सौ चालीस को आए थे। प्रश्न संख्या इक्यावन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, फिफ्टी one की बात करें, who among the following Gandhian follower was a teacher of profession, वो कौन थे? जे बी कृपलानी सर थे, वही थे। प्रश्न संख्या बावन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, कौन से कैपिटलिस्ट थे वो सर्व किए थे ए आई ए ऑल इंडिया का कांग्रेस कमेटी का जो था उसको क्या कहते हैं किसने किया था? Treasurer for many years and went to jail in nineteen thirty, वो कौन थे? वो जमनालाल बजाज थे, हम लोग ने पढ़ा था दोस्तों। जमनालाल बजाज ने को जेल भी जाना पड़ गया था इस जब इसकी क्या कहते हैं इस ट्रेजर जब ये ए आई सी सी के मेंबर थे तब। Question number fifty three, fifty three number तिरपन क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं। जो इंडियन कॉटन मर्चेंट थे, बैंकर थे, कांग्रेसमैन थे और एक क्लोज एसोसिएट थे महात्मा गांधी जी। ये डिस्क्रिप्शन किसके लिए फिट होता है? वो थे कौन? जमनालाल बजाज जी थे दोस्तों, याद रखिएगा। प्रश्न संख्या चौवन, महात्मा गांधी क्लोज थे English compatriot during the freedom movement, वो कौन थे? वो थे चार्ल्स एंड्रयूज थे दोस्तों।
प्रश्न संख्या पचपन, क्वेश्चन नंबर 55, 55 पे आ जाते हैं। मुस्लिम लीडर थे, अब कंपेन किए Mahatma Gandhi as the arrival of Chhattisgarh in 1920, वो कौन थे? मौलाना शौकत अली थे, ये याद रखिएगा दोस्तों, मौलाना शौकत अली इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्वेश्चन। प्रश्न संख्या छप्पन, क्वेश्चन नंबर 56, कौन जो फॉलोइंग में से कौन था जो jail was named as a mandir by Gandhi ji, वो कौन सा? यरवाड़ा जेल था जो पुणे महाराष्ट्र में है वहाँ पे। At the time of Indian independence Mahatma Gandhi was है, वो क्या थे एक, ये कांग्रेस के क्या थे, मेंबर नहीं थे दोस्तों तब। क्वेश्चन नंबर 58, जब महात्मा गांधी का मृत्यु हो गया, who said the light has gone for our life, वो कौन थे आपके? जवाहरलाल नेहरू थे दोस्तों। 59 नंबर क्वेश्चन, गांधी जी थे वन मैन बाउंड्री फोर्स, किसके द्वारा कहा गया था? माउंट बेटन के द्वारा कहा गया। Who among the following has commanded Mahatma Gandhi to spend first year to India with his ears open with mouth shut, तो किसने कहा? गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा इस चीज़ को। प्रश्न संख्या इकसठ, question number 61, who advise Gandhi ji to open his an observer and student of his student in the country of 1 year before entering into Indian politics, वो कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे दोस्तों। प्रश्न संख्या बासठ, क्वेश्चन नंबर 62, कौन सा जो, अ, किसने कहा क्या wrong means never takes us to right ends, ये कहा था महात्मा गांधी ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 63, प्रश्न संख्या तिरसठ, who among the following was a strong supporter of the principle of principle that which is morally wrong can never be a political politically right, ये कौन था? महात्मा गांधी जी के द्वारा कहा गया था। प्रश्न संख्या चौसठ, question number 64, Gandhi ji started his first satyagraha against, कहाँ किया था? Payment of low wages of worker, Champaran में किया गया था दोस्तों। प्रश्न संख्या पैंसठ, क्वेश्चन नंबर 65, कौन सा मूवमेंट था जो महात्मा गांधी को पहली बार लिया था using the hunger strike as an weapon, कहाँ किया था? अहमदाबाद स्ट्राइक में। प्रश्न संख्या छियासठ, क्वेश्चन नंबर 66, महात्मा गांधी ने डिलीवर किया पहला पब्लिक स्पीच इंडिया में, वो कहाँ किया था? वाराणसी में दोस्तों। गांधी जी ने लॉन्च किया मिशन फ्रीइंग बॉन्डेड लेबर, ये कहाँ किया था? चंपारण में किया था दोस्तों, इसीलिए डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है। प्रश्न संख्या अड़सठ, क्वेश्चन नंबर 68, सत्याग्रह स्टार्ट हुआ गांधी जी का अहमदाबाद में 1917 से 1918 के बीच में इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए। प्रश्न संख्या आपका 69, क्वेश्चन नंबर 60, प्रश्न संख्या उनहत्तर, क्वेश्चन नंबर 69, कौन सा जो था स्ट्रगल महात्मा गांधी का जो रिलेटेड था इंडस्ट्रियल वर्कर से, वो किससे रिलेटेड था? आपका अहमदाबाद सत्याग्रह से रिलेटेड था। प्रश्न संख्या सत्तर, question number 70, who among the following was Ahmedabad Satyagraha launch, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? कॉटन मिल वर्कर के लिए किया गया था। प्रश्न संख्या इकहत्तर, क्वेश्चन नंबर 71, कौन सा पेयर है वो सही है regarding propounding the principle of trusteeship of Mahatma Gandhi, वो था साउथ अफ्रीका 1903 में।
ठीक है ना। जॉनसनबर्ग में वो वहाँ रहे थे 1910 तक। गांधी जी ने अप्लाई किया था प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप। प्रश्न संख्या बहत्तर, क्वेश्चन नंबर 72, कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है गांधीयन इकोनॉमी के हिसाब से? He laid emphasize on the economy based on the non violence, ये गलत है दोस्तों, सॉरी गलत नहीं दोस्तों, ये सही है, इसी पे तो बेस है, नॉन वायलेंस पे ही तो बेस है, सॉरी मैंने गलती कर दिया। Centralisation was led to exploitation and inequality and centralisation is opponent of the formation of non violence society, एकदम सही है, एक डिसेंट्रलाइजेशन सोसाइटी होनी चाहिए। He was not a favour in the mechanisation, mechanisation in India, हाँ एकदम सही था, ये नहीं चाहते थे। He did not favour the mechanisation in USA, ये गलत है, उनको यूएसए से क्या मतलब था। क्वेश्चन नंबर 673, प्रश्न संख्या 73, महात्मा गांधी एक सोशियो पॉलिटिकल इंप्रूवमेंट चाहते थे अनटचेबल्स के लिए, वो कब आया? बाई जब वो इस्टेब्लिश कर दें कॉटेज इंडस्ट्री फॉर देम, ठीक है। प्रश्न संख्या चौहत्तर, क्वेश्चन नंबर 74, गांधी, गांधीयन इनोवेशन क्या था, का मतलब क्या था? प्रोड्यूस करना from less input for more people, कुछ कम लागत लगा करके ज़्यादा लोगों की मदद कर सकें, ठीक है ना। प्रश्न संख्या 75, क्वेश्चन नंबर 75, ये क्या था, कौन सा इवेंट सबसे पहले हुआ था? तो चंपारण सत्याग्रह सबसे पहले हुआ था 1915 में। प्रश्न संख्या 76, क्वेश्चन नंबर 36, तिनकठिया सिस्टम जो था चंपारण का मतलब cultivation of indigo in three, three by twenty area of land, हम लोग ने देख चुके थे। 76, who drew Gandhi ji attention to the plight of indigo peasant of Champaran, वो कौन थे आपके? राजकुमार शुक्ल जी थे। प्रश्न संख्या 78, क्वेश्चन नंबर 78, चंपारण मूवमेंट जो था वो बेसिकली किसके लिए था? लैंड रेवेन्यू के लिए था, कैश क्रॉप्स के लिए था, कैश क्रॉप था इस वजह से। At which place Bihar Gandhi ji started Satyagraha movement for the first time in India, कहाँ किया था? चंपारण में किया था। देखिए कितना bpsc में आया हुआ सवाल है, आप खुद देख लीजिए, मुझे बताने की जरूरत नहीं। प्रश्न संख्या 80, क्वेश्चन नंबर 80, चंपा, गांधी जी का चंपारण मूवमेंट था वॉज फॉर किसके लिए था? वो solving the problem of indigo worker उनके लिए था, ठीक है। गांधी जी का जो चंपारण था वो रिलेटेड किससे था? तिनकठिया से रिलेटेड था, याद रखिएगा। The system of Tinkathia was district of Champaran, वो क्या मतलब था? Cultivation of indigo by peasant by three by twenty of the land, एकदम सही है, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। जो प्लेस और कल्टीवेशन था तिनकठिया कानून का वो रिलेटेड था। गोरखपुर का ओपियम नहीं, बेगूसराय का पैडी गलत, चंपारण का नील सही है एकदम, बुर्दवान का, बुर्दवान का, बर्दवान का जो बंगाल में पड़ता है पैडी वो भी गलत है दोस्तों। तो ये सब गलत है, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या चौरासी, question number 84, doctor Rajendra Prasad persuaded Mahatma Gandhi to come Champaran to investigate the problem of peasant, ये क्या गलत है? किसने किया था? राजकुमार, राजकुमार शुक्ल ने किया था, शुक्ल ने, याद कीजिएगा दोस्तों, शुक्ल ने किया था। गांधी जी का जो आचार्य जेपी कृपलानी थे, ये क्या थे? महात्मा गांधी के कलीग थे चंपारण इन्वेस्टिगेशन में, एकदम सही है, तो बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा दोस्तों।
प्रश्न संख्या पचासी, question number eighty five, Who drew Mahatma Gandhi attention toward the exploitation of peasant by the European indigo planters? किसने किया था? राजकुमार शुक्ल ने किया था दोस्तों, याद रखिएगा। प्रश्न संख्या सतासी, क्वेश्चन नंबर 87, कौन सा जो है एसोसिएट करता है चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी से? वो कौन था? राजकुमार शुक्ल जी थे। प्रश्न संख्या अट्ठासी, क्वेश्चन नंबर 88, कौन जो है वो ज्वाइन किया महात्मा गांधी को during the Champaran Satyagraha included? कौन कौन था? राजेंद्र प्रसाद थे और अनुग्रह नारायण सिन्हा थे। प्रश्न संख्या नवासी, क्वेश्चन नंबर 89, जो पर्सन थे जो कनेक्ट थे चंपारण मूवमेंट थे वो कौन थे? वो जयप्रकाश नारायण थे दोस्तों। प्रश्न संख्या नब्बे, question number 90, after returning from the from the South Africa Gandhi ji ने लॉन्च किया क्या? अपना पहला सत्याग्रह, पहला सत्याग्रह क्या किया? सक्सेसफुली लॉन्च किया सत्याग्रह, वो कहाँ किया? चंपारण के लिए किया था दोस्तों। प्रश्न संख्या, प्रश्न संख्या इक्यानवे, क्वेश्चन नंबर 91, जो फार्मर मूवमेंट था गांधी जी का द्वारा participate for first of all कहाँ हुआ था? चंपारण में हुआ था दोस्तों। बयालीसवें bpsc में आया हुआ सवाल है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न संख्या बानवे, क्वेश्चन नंबर 92 की तरफ आ जाते हैं। कौन सा जो फॉलोइंग है महात्मा गांधी का जो पहला अपना सत्याग्रह करते हैं भारत में, कहाँ करते हैं? चंपारण में दोस्तों। प्रश्न संख्या तिरानवे, क्वेश्चन नंबर 93, बि-, Bihar Gandhi ji has its first satyagraha कहाँ हुआ था? बिहार में, वो कहाँ था? चंपारण में दोस्तों। प्रश्न संख्या चौरानवे, question number 94, Who among the following invited Mahatma Gandhi Champaran in connection with the indigo cultivation? कौन? Rajkumar Shukla. Which of the following statement is not correct about the Champaran Satyagraha? कौन सा स्टेटमेंट जो है वो नहीं सही है चंपारण सत्याग्रह के अंतर्गत पूछ रहा है, कौन सा स्टेटमेंट नहीं सही है? ये कनेक्टेड विद द, अ, क्या था, पीजेंट के साथ था कनेक्शन, एकदम सही है। ये लॉन्च किया गया था तिनकठिया सिस्टम अगेंस्ट, अगेंस्ट that, एकदम सही है। राजेंद्र प्रसाद जिनको हम राजेंद्र बाबू कहते हैं और जेपी कृपलानी जो थे वो कोऑपरेटेड विद किसके साथ कोऑपरेट किए थे? महात्मा गांधी के साथ। ये भी क्या हमारा सही है। ये पहला मोमेंट था लॉन्च किया था गांधी जी के द्वारा all over India, all India level पे, तो ये क्या था? ये ही दोस्तों ये गलत है, ठीक है ना। तो ये ऑल इंडिया लेवल पे नहीं हुआ था, केवल ये चंपारण तक ही सीमित था दोस्तों। तो देखिए कितना कैच था इस क्वेश्चन में। ऑल इंडिया लेवल का मतलब क्या है, हो जाएगा पूरे पैन इंडिया में, जबकि पूरे पैन इंडिया में नहीं था। कहाँ प्रोमिनेंट था? चंपा, चंपारण में था, चंपारण सत्याग्रह। क्या रखेंगे दोस्तों? सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह, ठीक है। प्रश्न संख्या छियानवे, question number <clears throat> ninety six, who was the national leader of Champaran indigo movement? Champaran indigo movement के कौन था, मूवमेंट के कौन था नेशनल लीडर? वो कौन थे? राम सिंह, बिरसा मुंडा, महात्मा गांधी या बाबा रामचंद्र? तो कौन और, और कोई नहीं, महात्मा गांधी थे। अड़तालीस सौ बावन bpsc में आया हुआ सवाल है, देखिए कितना प्रोमिनेंट है। प्रश्न संख्या संतानवे, क्वेश्चन नंबर 97, कौन अपोज किया था चंत्या-, चंपारण सत्याग्रह को महात्मा गांधी के द्वारा? तो वो कौन किया था? एन जी रंगा ने किया था दोस्तों, याद रखिएगा।
प्रश्न संख्या अंठानवे, क्वेश्चन नंबर 98, जो रीजन था महात्मा गांधी का जो ऑर्गेनाइज कर रहे थे satyagraha behalf of peasant of Kheda, जो क्या था पहला option, the administration did not suspend the land of revenue in spite of drought, क्या था, एकदम सही है ये दोस्तों। The administration propose to introduce the permanent settlement in Gujarat, एकदम गलत है दोस्तों, ये नहीं था। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन। अच्छा जी, क्वेश्चन ही खत्म हो गया। चलिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से गांधी जी का जो सफ़र था भारत में एवं भारत से पहले कहाँ सफ़र था, राजनीतिक सफ़र था, वो उसको हम लोग ने देख लिया। और गांधी गांधी जी ने किस तरीके से बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से भारत को आज़ाद कराने में बहुत अपना बड़ा योगदान दिया, उसको हम लोग ने देख लिया है। आशा करता हूँ आजकल का लेक्चर आप लोगों का बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। आज का लेक्चर जो है आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। इसीलिए कहता हूँ दोस्तों, the way you do everything is the way you do, the way you do anything is the way you do everything. इसीलिए कोई भी काम कीजिए सुदृढ़ और अच्छे तरीके से कीजिए, पूरा मन लगा के कीजिए। पढ़ रहे हैं मन लगा के पढ़िए, बेमन से नहीं पढ़िए। कोई आप वीडियो को स्किप नहीं कीजिए, वीडियो को स्किप करेंगे बर्बाद होना तय है। इसीलिए कहता हूँ, मैं जानता हूँ ये सारे वीडियो आप लोग सब नहीं देखते हैं, और जो नहीं देखता होगा उसके लिए वो खुद रिस्पॉन्सिबल है दोस्तों, मैं नहीं रिस्पॉन्सिबल। मेरा काम था पढ़ाना, आपको ज्ञान देना, दे करके चाह रहा हूँ। अच्छे से पढ़ते रहिए, एग्जाम में कम टाइम है, मन लगा के पढ़िए। चलता हूँ दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अरे यार ये बाकी था।